एक दाम बातने के लिए लेंगे ता तो आप लेंगे नहीं सुनें कि वैक्सिन लेने के बाद में बहुत खराब हो रहा है क्यों नहीं लेंगे जब देड़ा है वैक्सिनेशन का भी कब से इंतीजारता है हम चाहते है की वैक्सिन लगे आभी तो कोई ज़रूत नहीं है मुझे जरूत नहीं है क्यों अभी तो ठीक ठाक हूँ उसलिए इसे लिए सरकार वैक्सिन बनाई है वैक्सिनेशन सुरू हम लोगों में काफी खुसी है इस बात को लेकर नमस्कार में हुआ निकुल तिवारी और आप देख रहें लाइव सीडीज कोरोना का जो वैक्सीन है वो अब तक 45 साल से जो उपर हैं उनको लग रहा था लेकिन सरकार ने कि 1 माई से 18 साल से जो उपर हैं और 18 साल के जो हैं उनको भी लगना शुरू हो जागा 1 माई से तो का बस रिजन किया बस नहीं लेंगे यह जबंगा लिखेम चिंश की क्रोना का इतना गळगा लया है कि लोग मर रहा है तो वैक्सीन तो सभी ले रहे और आप क्यों लें अधिक बाटने के लिए लेंगे ता बचना है ना करोना से लेंगे एक मही से सबको वैक्सीन लगना शुरू हो जाएगा जो अठारा साल से उपर है आप लेंगी हाँ बिल्कुल लेंगे इस पल का इंतजार था हाँ बिल्कुल क्योंकि इस मोस्ट अवेटेड है वैक्सीनेशन का भी क्योंकि अभी लोग बहुत परिशान हो चुके जितनी जल् करएं लेंगे आप जाप लिंगे एक मही से 28 साल से उपर हैं उनको भी वैक्सीन लगने लगेगा आप लेंगे याeurणाओ करें कि इसका मतलब वंभी पापा अलाओ करेंगे तब ऐसे नहीं कि एक माई से वैक्सीन लगना शुरू हो जाएगा 18 साल से जो उपर हो उनको भी लेंगे यह वैक्सित रूप से लेंगे यह वैक्सिनेशन्स होने से बहुत लोगों को फाइदा जोड़ा नाग भी धरा ढख जाते हैं कि इस बात को लेके एक माई से वैक्सिनेशन शुरू हो जाएगा 28 साल से उपर है उनको भी दिया जाएगा आप लेंगे यह क्यों नहीं जी सब इलगा कप से इंती जार तो हम चाहतें कि वेक्सिन लगे चांस रह धागत तो हम लोग लेना पड़ेगा पुरा समझ वह में जाएंगे तब लेगा एक मई से जो अठारा साल से उपर है उनको भी वैक्सीन लगना शुरू हो जाएगा आपका क्या है लेंगे या नहीं अभी तो उमर नहीं हुआ है ना अब अठारा साल के नहीं है नहीं वही वही एक मई से अभी है नया चीज आया है एक मई से अठारा साल से जो उपर है उनको भी लगना शुरू हो जाएगा अभी तो खोई जरूरत नहीं है मुझे जरूरत नहीं है क्यों अभी तो ठीक ठाक हूं तो यह है कि सभी लोग को लेना है तो आप नहीं लेंगे जरुवत परेगा तो क्योंने अभी जरुवत नहीं है इनको जरुवत नहीं है ताकत है एक मही से वैक्सीन लगना शुरू 18 साल से जो उपर हैं लेंगे आप जी बिल्कुल लेंगे इंतिजार था इस पल का जी बिल्कुल था इंतिजार इस पल का लागि जिस दिन आएगा उ देखेंगे और अगलारी में लेगा तो लेंगे हम भी हो क्या एक माई से वैक्सीन लगना शुरू हो जाएगा लेंगे नहीं लेंगे आपका आपका चेहराई से दिख गिया था कि आप नहीं लेंगे क्योंकि मास तो लगा नहीं रहें जी क्यों नहीं लेंगे नहीं लेंगे और इसलिए सरकार व्युक्तक को फाइदा नहीं कि एक महीं को गासीन पूपे को तफ्ल का इंतजार था कि 18 साल से यो उपर है उनको भी लगने का मुचा मिला appointment कि अब को 55 साल वाले को विलता था और लगना नहींन के पेली दिए हुआ तो एक मही थौड़ा रुक कही लेंगे वैक सिस्पाली वर रुखने ये साथ मिलेंगे साथ यह वह भी नहीं लिए अभी अब तो आ गया रूल की 18 साल से जो भी उपर हैं अभी तक बस 45 था अब 18 साल से जो उपर है उनको वैक्सीन लगने लगेगा आप लेंगे एकसे में मेरे तभी 18 साल होगा नहीं है एक माई को वैक्सीन ले लैंगे बिल्कुल लेंगे कियों नहीं लेंगे जब देड़े पर रहेंगे क्या इंतजार था इस पलका की चुए अईसा कोण जानता था कि इंतजार नहीं है ऐसा हम जानते हैं कि बैकसिंग लेना पड़े गाम को आधारá साल से तो इस शीज का इंतजार था नहीं जी क्यूं रहेगा इंतर गार कि गि twists लेंगे बिल्कुल लेंगा जब मोधी जी थाड़ा साल उमरवाला के वैक्सिन देने के लिए तैयार है हम क्यों नहीं लेंगा एक माई को आप वैक्सिन लेंगी अभी मेरी पैरेंट्स यहां पर नहीं है तो हम ऐसा करेंगे कि वो बोलेंगे तो लेंगे वो अलाव करेंगे इस पल का इंदेजार तो है क्या लगा है कि एक माई को वैक्सिन लगना शुरू हो जाएगा जो टारा साद से उपर है मालूम हो गई है तो क्या इरादा ले लेंगे जी जैसे अपना सुरेच्छा के लिए परिवार के सुरेच्छा के लिए लेना तो जरूरी है तो आपने देखा कि लोग को इस पल कए इंज़ार था कि जब भी 18 साल से जो ओपर है वो वेट करें थे कि उनको कभ वैक्सीन लगएगा तो इंज़ार खतम हुआ, एक मय से सबको वैक्सीन लगने लगेगा लेकिन अभी कुछ लोग एक दो लोग हैं जो बोलते हैं के वैक्सीन की क्या ज़रूरत है क्योंकि सरकार कही कि दो बहुत दिधना बहुत घुरूरी है क्योंकि कॉरोनों काल में आप हम अजीब सिश्वेशन तो बस लाइव शीरीज के साथ बने रहे हमारे शानल को सब्सक्राइब करें फिजू पेज को लाइक करें धन्यवाद